जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए video में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं windows classes. कैसे दोस्तों, I hope बहुत ही अच्छे होंगे। आज के video में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जो विगत वर्षों में बार बार पूछे जा रहे हैं, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो video को अंत तक ध्यान से देखिएगा। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए रहेगा जिसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। आवाज़ में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। अभी दो दिन से सर्दी खांसी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य सरकार के सुगम कार्य संचालन के लिए नियम कौन बनाता है? कौन बनाता है दोस्तों, ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, सही आंसर देने के लिए आपको समय मिलेगा पाँच सेकंड का। समय शुरू होता है अब। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, राज्यपाल और मंत्रिपरिषद। अगला क्वेश्चन, राजनांदगांव में छुआछूत विरोध में पंडित छविराम चौबे ने कितने दिन का उपवास रखा था? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, इक्कीस दिन। अगला क्वेश्चन, हनुमान सिंह ने अपने सत्रह भारतीय सिपाहियों के साथ विद्रोह कब किया था? इसी प्रकार के एक सिमिलर क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, इनको फांसी कब दी गई थी? ठीक है, तो दोनों डेट आपका कवर हो जाएगा। ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, अट्ठारह जनवरी अट्ठारह सौ अंठावन को। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो डेट दिया गया है दोस्तों, विद्रोह आरंभ हुआ था उसका है। ठीक है, अगर फांसी का पूछा जाता है तो आपको याद रखना है बाईस जनवरी अट्ठारह सौ अंठावन को। क्लियर है? बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित महान व्यक्तियों में से किसका छत्तीसगढ़ से कोई संबंध नहीं है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, लगभग सभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया है। ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, सुंदरलाल बहुगुणा। अगला क्वेश्चन, कहा जाता है कि नागवंशी शासक द्वारा छत्तीसगढ़ में मंदिर बनवाया गया था, उसका नाम क्या है? कौन सा मंदिर है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो साथ ही साथ हमें कमेंट कर सकते हैं, और समय कम लगता है तो video को पॉज कर सकते हैं। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, भोरमदेव मंदिर। अगला क्वेश्चन, इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा शहर चौराहों का नगर के नाम से जाना जाता है? कौन सा शहर है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, जगदलपुर। आप लोग को कमेंट करना है दोस्तों किस राजा के द्वारा बनाया गया था। इस क्वेश्चन को मैंने डिटेल से कराया है। अगर आप किसी भी क्वेश्चन को डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप प्लेलिस्ट विजिट करें cg gk extra fact, वहाँ पे हम सभी क्वेश्चन को डिटेल से डिस्कस करते हैं। टोटल चौवालीस वीडियो अपलोड हो चुकी है दोस्तों। प्लेलिस्ट का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, गांधी जी ने अपने छत्तीसगढ़ प्रवास में मकई बंद चौक में भाषण दिया था, वह स्थान कहाँ है? कहाँ पे है दोस्तों? कुरुद में है, धमतरी में है, रायपुर में है या फिर भाटापारा में है? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, धमतरी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने इस राज्य में सबसे लंबी अवधि तक शासन किया? कौन से राजवंश है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, कलचुरी वंश। अगला क्वेश्चन, सर्वाधिक चौड़ाई वाले चित्रकूट जलप्रपात की आकृति किसके समान है? किसके समान है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, घोड़े की नाल। अगला क्वेश्चन, कौन सी कोयले की खान नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, इनमें से कौन सी कोयले की खान नहीं है ये आपको बताना है। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, अकलतरा। अगला क्वेश्चन, महानंदी का यह नाम किसके कारण हुआ? किसके नाम के कारण हुआ है दोस्तों ये आपको बताना है। नदी से संबंधित क्वेश्चन है। नदी से संबंधित हमने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं जिसमें हमने टोटल 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। तो अभी तक आपने अगर नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप टॉपिक वाइज वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप प्लेलिस्ट विजिट करें cg gk topic wise. जितने भी टॉपिक वाइज वीडियो अपलोड है दोस्तों उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, श्रृंगी ऋषि के प्रिय शिष्य के नाम पे। क्या नाम है दोस्तों ये आप लोग को बताना है। इस क्वेश्चन को भी हमने डिटेल से कराया है। अगला क्वेश्चन, ताला गांव से प्राप्त कालपुरुष की रहस्यमयी प्रतिमा वास्तव में है किसका है दोस्तों ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, रुद्र सेवकी। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का टॉपिक वाइज होगा। कौन से टॉपिक का वीडियो अपलोड करना है ये आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में इंदिरा गांव गंगा योजना संबंधित है, किससे संबंधित है दोस्तों ये आपको बताना है। योजना से संबंधित एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, अगर आप ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, पेयजल एवं विस्तार से। ठीक है दोस्तों, बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस जिले में सर्वाधिक विधानसभा सीटें हैं? कौन से जिले में है दोस्तों ये आपको बताना है। कोरबा में है, रायगढ़ में है, महासमुंद में है या फिर बलौदा बाजार में है। जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, रायगढ़। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन कांकेर सोमवंशी शासक नहीं है? कौन नहीं है दोस्तों ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, जयपाल। अगला क्वेश्चन, खुद को भगवान कृष्ण का वंशज मानने वाला यदुवंशी कुल किस शैली का लोक नृत्य करता है? कौन से शैली का करता है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, राउत नाचा। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का प्रमुख चित्रकूट जलप्रपात किस जिले में स्थित है? कौन से जिले में है दोस्तों ये आपको बताना है। बस्तर है, कांकेर है, कोंडागांव है, नारायणपुर है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, बस्तर। अगला क्वेश्चन, राजमोहिनी देवी मुख्यतः किस क्षेत्र से संबंधित थी? कौन से क्षेत्र है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, समाज सेवा। अगला क्वेश्चन, किस जनजाति में मान्यता है कि हल जोतने से धरती माता की छाती फटती है, अतः हल का प्रयोग वर्जित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों जनजाति का। जनजाति के रिगार्डिंग हमने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, साथ ही साथ हमने ई बुक भी पब्लिश किए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, बैगा जनजाति है, उरांव जनजाति है, बतरा जनजाति है या कमार जनजाति है। इनमें से कौन सी जनजाति में हल का प्रयोग वर्जित है ये आपको बताना है।
जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, बैगा। बैगा जनजाति में हल का प्रयोग वर्जित है। क्लियर है दोस्तों। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ राज्य में मराठों की शासन पद्धति थी, कौन सी पद्धति थी दोस्तों ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, सूबा पद्धति। बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन की तरफ और ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में फूड पार्क का कहाँ स्थापित किया जा रहा है, कहाँ पे किया जा रहा है दोस्तों ये आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं बस्तर कोरबा, रायपुर जशपुर, राजनांदगांव दुर्ग या फिर रायपुर बिलासपुर। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, राइट आंसर कमेंट बॉक्स में टिक करेंगे। तो आज के वीडियो में हमने टोटल 21 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों चैनल पे जितने भी वीडियो है प्लेलिस्ट वाइज आप लोग वीडियो को देखें, सभी वीडियो आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपका कोई सजेशन है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।